आज हम जानेंगे तीर्थंकरों के चिन्ह, लांछन या लक्षण से संबंधित जानकारी के बारे में कि आखिर हर मूर्ति के नीचे एक चिन्ह क्यों अंकित होता है, किस आधार पर तीर्थंकरों के चिन्ह निर्धारित किए जाते हैं, किसी किसी प्रतिमा में कोई चिन्ह नहीं होता है तो इसका क्या कारण है, चिन्हों का चुनाव कौन करता है, इसके बारे में भी जानेंगे। तो तीर्थंकर हमेशा 24 ही होते हैं। प्रत्येक तीर्थंकर का एक विशेष चिन्ह होता है जिसे लक्षण या लांछन कहते हैं। तीर्थंकर की मूर्तियां प्राय एक समान ही होती है, केवल भगवान ऋषभदेव की कुछ मूर्तियों के सिर पर जटाएं पाई जाती है और पार्श्वनाथ की मूर्तियों के ऊपर सर्प का फन होता है। सुपार्श्वनाथ भगवान की कुछ मूर्तियों के सिर के ऊपर भी सर्प के फन मिलते हैं। सुपार्श्वनाथ और पार्श्वनाथ के सर्प फनों में साधारण सा अंतर मिलता है। सुपार्श्वनाथ भगवान की मूर्तियों के ऊपर पांच फन होते हैं तो पार्श्वनाथ की मूर्तियों के सिर के ऊपर सात, नौ, ग्यारह या हजार सर सर्प फन पाए जाते हैं। इन तीर्थंकरों के अतिरिक्त से सभी तीर्थंकर की मूर्तियों में कोई भी अंतर नहीं होता है। उनकी पहचान उनकी चरण चौकी पर अंकित उनके चिन्हों से या लांछन से या लक्षण से होती है। चिन्ह न हो तो व्यक्ति को पहचानने में बड़ा ही भ्रम हो जाता है। कभी-कभी तो लांछन रहित मूर्ति को साधारण लोग चतुर्थ काल की मूर्ति मान बैठते हैं, जबकि वस्तुतः श्रीवत्स लांछन और अष्ट प्रातिहार्य से रहित मूर्ति सिद्धों की कही जाती है। इसलिए मूर्ति के द्वारा तीर्थंकर की पहचान करने का एकमात्र साधन तीर्थंकर प्रतिमा की चरण चौकी पर अंकित उसका चिन्ह ही है। तीर्थंकर मूर्ति विज्ञान में चिन्ह, लांछन या लक्षण का अपना एक महत्व है। इन चिन्हों के संबंध में ये बात जानने योग्य है कि इन चिन्हों का कारण क्या है, ये तीर्थंकर प्रतिमाओं पर कब से और क्यों उत्कीर्ण किए जाने लगे और शास्त्रीय दृष्टिकोण क्या है। इस संदर्भ में कहा जाता है कि इंद्र भगवान अभिषेक के समय उनके शरीर पर जिस वस्तु की रेखाकृति देखता है उसी को उनका चिन्ह घोषित कर देता है। तीर्थंकर के दाएं पैर के अंगूठे पर जन्म के समय इंद्र जो चिन्ह देखते हैं उसी को उनका चिन्ह निश्चित कर दिया जाता है। मूर्ति निर्माण के प्रारंभिक काल में मूर्तियों पर लांछन उत्कीर्ण करने की परंपरा नहीं रही। लोहानीपुर की मौर्यकालीन या शक कुषाण कालीन मूर्तियों पर लांछन नहीं पाए जाते थे। बाद के काल में लांछनों के अंकन की परंपरा शुरू हुई और इनका अंकन मूर्ति के पादपीठ पर किया जाने लगा। फिर भी चिन्हों की कारण मीमांसा आज भी एक शोध मांगती है कि आखिर इन चिन्हों के साथ कौन से मनोवैज्ञानिक तथ्य जुड़े हुए हैं और कौन सी विशेषताएं चिन्हों में झांकती है जो तीर्थंकरों की विशिष्ट पहचान बनती है। अब जानते हैं 24 तीर्थंकरों के 24 चिन्ह। भगवान ऋषभ देव जो कि पहले तीर्थंकर थे, उनका चिन्ह है वृषभ या बैल। दूसरे तीर्थंकर है अजितनाथ जी, उनका चिन्ह है हाथी। तीसरे तीर्थंकर है संभवनाथ जी, उनका चिन्ह है घोड़ा या अश्व। चौथे तीर्थंकर है अभिनंदन जी, उनका चिन्ह है बंदर। पांचवें तीर्थंकर है सुमतिनाथ जी, उनका चिन्ह है चक्रवाक पक्षी। छठे तीर्थंकर है पद्म प्रभु जी, उनका चिन्ह है कमल का फूल। सातवें तीर्थंकर है सुपार्श्वनाथ जी, उनका चिन्ह है अर्ध स्वस्तिक। आठवें तीर्थंकर है चंद्र प्रभु जी, उनका चिन्ह है अर्धचंद्र। नौवें तीर्थंकर है सुविधिनाथ जी, उनका चिन्ह है मगर। दसवें तीर्थंकर है शीतलनाथ जी, उनका चिन्ह है श्री वृक्ष। ग्यारहवें तीर्थंकर है श्रेयांसनाथ जी, उनका चिन्ह है गेंडा। बारहवें तीर्थंकर है वासुपूज्य जी, उनका चिन्ह है महिष। तेरहवें तीर्थंकर है विमलनाथ जी और उनका चिन्ह है शुकर। चौदहवें तीर्थंकर है अनंतनाथ जी, उनका चिन्ह है सेही। पंद्रहवें तीर्थंकर है धर्मनाथ जी, उनका चिन्ह है वज्रदंड। सोलहवें तीर्थंकर है शांतिनाथ जी, उनका चिन्ह है हिरन। सत्रहवें तीर्थंकर है कुंतुनाथ जी, उनका चिन्ह है बकरा। अठारहवें तीर्थंकर है अरनाथ जी, उनका चिन्ह है मछली। उन्नीसवें तीर्थंकर है मल्लीनाथ जी, उनका चिन्ह है कलश। बीसवें तीर्थंकर है मुनि सुव्रत जी, उनका चिन्ह है कछुआ। इक्कीसवें तीर्थंकर है नमीनाथ जी, उनका चिन्ह है नील कमल। बाईसवें तीर्थंकर है अरिष्टनेमी जी, उनका चिन्ह है शंख। तेईसवें तीर्थंकर है पार्श्वनाथ जी, उनका चिन्ह है सर्प। चौबीसवें तीर्थंकर है भगवान महावीर और उनका चिन्ह है सिंह या शेर। तो ये थी तीर्थंकरों के लक्षण या लांछन से संबंधित संक्षिप्त जानकारी। आज का प्रश्न है, भगवान महावीर के शासनकाल में कितने आश्चर्य हुए, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।